कोई सिचुएशन हो सकती थी कि हम सब जी जाते हैं आज दोस्तों कोई भी वीडियो स्टडी से रिलेटेड नहीं है आज ये तुमाई फ्यूचर से रिलेटेड है इसलिए आज की वीडियो पूरी देखना और अपने जितने भी स्टूडेंट फ्रेंड्स है उन सबी को इस वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शियर करना जिसके हाथ में बलून बचा हो फड़ा, अजिसके हाथ में बलून बचा हो वबन क्या सोचाको था कुर खुस होगा, साब अर्षी देगा मैंने अपनी इस्ट्रक्शन में बोला था कि जिसके हाथ में बैलून बचा हो वो बिला मैंने कहीं पर ये बोला था कि एक दूसरे का बैलून फोड़ना जरूरी है क्या कोई सिचुएशन हो सकती थी क्या ऐसी कोई सिचुएशन हो सकती थी कि हम सब जीत जाते कोई situation हो सकती थी कि हम सब जीत जाते क्या कोई situation हो सकती थी क्या अगर कोई किसी का balloon नहीं फोड़ता तो हम सब जीत जाते मैंने कहीं नहीं का कि जीतने के लिए दूसरे को हराना जरूरी है मैंने कहीं नहीं का कि जीतने के लिए दूसरे का नुकसान करना ज़रूरी है लेकिण हमारी psychology ऐसे ही चलती है हमें लगता है जीतना है जीतना है तो किसका नुकसान करूँ जैसे ही मैंने का जिसके के आध में बिलून बचाऊगा सब के टूस्दिक रडी होगे किसका फोड़ना है और देखो कैसे चल रहे थे एक कफ उट गया तेरा भी फूट गया आजा उसका फोड़ते दो लोग मिलके हाँ तेरा भी फूट गया वो बचा जा उसको हराते यही चीज होती है आने के चक्कर में हम सब हार जाते हैं एक दूसरे को नीचे करने के चक्कर में हम नीचे चले जाते हैं एक दूसरे को डिफीट करने के चक्कर में हम हार जाते हैं तो गाइस इससे एक ही मौनल मिलती है कि जितने भी फ्रेंट्स ग्रो करने की कोशिश करते हैं उनको हमेशा सपोर्ट करते रहो और उनके साथ अपना जो नौलेज है वो हमेशा शेयर करते रहो तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरू से कर देना अपने सब भी दोस्तों के साथ इसको शेयर कर तो फटा फट से सब्सक्राइब कर दो